दोस्तों, जब बात करेंगे कि एक हस्बैंड कब अपनी wife से मेंटेनेंस ले सकता है, लॉ के किन प्रोविजंस में ले सकता है, कौन से वे सेक्शंस हैं जिनमें वो मेंटेनेंस ले सकता है, इसके अलावा वे कौन सी सिचुएशंस है, कौन से हालात है जो मेंटेनेंस लेगा। इसके अलावा बात करेंगे एक जजमेंट के बारे में जो कि केरला high court की 2017 की। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Advocate Dheeraj Kumar, आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, wife के लिए मेंटेनेंस लेना कोई बड़ी बात नहीं होती है। वो नहीं कमाती है तो मेंटेनेंस ले सकती है, लेकिन वो कमाती है तो भी मेंटेनेंस ले सकती है, क्योंकि उसका लेवल उसके husband के इक्वल होना चाहिए। सपोज करते हैं कि wife अगर एक लाख रुपए कमाती है, husband की इनकम अगर दो लाख रुपए है, तो भी वो कोर्ट में अप्लीकेशन लगा करके तीस से चालीस हज़ार रुपये अपने husband से ले सकती है, क्योंकि क्योंकि उसका स्टेटस उसके husband के इक्वल होना चाहिए। पहले चाहे वो कैसी भी गरीबी में रही हो, लेकिन उसका husband अगर अच्छा कमाता है, उसकी शादी हो चुकी है, तो उसके बाद उसका स्टेटस इक्वल वैसा ही होना चाहिए। और ये सेम सिचुएशन ही husband के ऊपर भी लागू होती है। अगर wife अच्छा कमाती है और husband नहीं कमाता तो भी wife से मेंटेनेंस ले सकता है, लेकिन कुछ ही हालात होते हैं जब उन्हें मेंटेनेंस ले सकता है। इसी के रिगार्डिंग ये जजमेंट है Nivya V M versus Shiv Prasad N K, 2017 में ये आई थी, 14 फरवरी 2017 केरला high court की जजमेंट है। जजमेंट के अकॉर्डिंग सिर्फ दो ही चीज़ें हैं। एक, husband अगर हैंडीकैप हो या अनेबल टू अर्न हो, मतलब husband कमा ही ना सके किसी प्रकार से, जैसे कि वो कोई स्टडी कर रहा है या कोई काम कर रहा है ऐसा। देखिए, लेकिन इस सिचुएशन को भी समझने की ज़रूरत है। अगर husband भाई शादी से पहले कमा रहा था, शादी के बाद उसने कमाना बंद किया, लेकिन उसकी wife अगर उसका खर्चा उठा रही थी, वो इस बात को साबित करे तो wife से पैसे ले सकता है, मेंटेनेंस ले सकता है, वरना नहीं। लेकिन अगर वो अपने पेरेंट्स के साथ रहता है तो मेंटेनेंस नहीं ले सकता। देखिए, अगर ये बात अगर wife के लिए कहें, आप कहें कि भाई wife के ऊपर भी लागू होती है, ऐसे में अगर वो बाद में स्टडी करती या पहले स्टडी कर रही थी तो उसके पेरेंट्स भी खर्चा उठा सकते हैं। नहीं, wife अपना घर छोड़कर husband के पास आती है, husband छोड़कर नहीं जाता। husband अगर अपने पेरेंट्स के साथ रह रहा है, ऐसे में अगर वो कोई स्टडी पहले से कर रहा है या बाद में करता है, तो वो wife से मेंटेनेंस नहीं ले सकता, क्योंकि उसके पेरेंट्स उसका खर्चा पहले भी उठा रहे थे, अभी भी उनके साथ रहता है, वे अभी भी उठा सकते हैं, लेकिन wife के लिए ऐसा नहीं होता है। हाँ, ये है कि husband wife अगर दोनों सेपरेट रहते हैं और ऐसी सिचुएशन में husband अगर कोई स्टडी करने लगे या फिर wife के कहने पर स्टडी की है या पहले कमा रहा था और बाद में स्टडी करने लगे और wife उसको छोड़ के चले जाए, तो ऐसे में wife से मेंटेनेंस के लिए क्लेम कर सकता है कि wife कमा रही है, मैं नहीं कमा रहा हूँ। लेकिन सेपरेट होना ज़रूरी है, एक साथ रहते हुए पेरेंट्स के साथ husband ऐसा नहीं कर सकता है। सेकंड सिचुएशन जैसे हैंडीकैप की है, जैसे husband में कोई मेंटली या फिजिकली डिसेबिलिटी आ जाए तो इन कंडीशन में वो wife से मेंटेनेंस ले सकता है। जैसे कि उसका कोई अंग काम नहीं करे या फिर दिमाग में कोई फ्रैक्चर या कोई परेशानी ऐसी आ जाए कि वो कमा ही नहीं सके, ढंग से बोलने की उसकी कोई क्षमता ना रहे, या फिर कोई टेम्परेली भी डिसेबिलिटी आई है, कोई हाथ पैर की हड्डी टूट गई है कहीं से, कोई फ्रैक्चर ऐसा आया है जिससे कि वो कमा नहीं सकता है और wife उसको छोड़ के चले गई, उस टाइम के लिए भी वो wife से मेंटेनेंस ले सकता है।
ये जजमेंट इसी बात को कहती है। अब बात करते हैं कि वे कौन से लॉ के प्रोविजंस हैं, सेक्शंस हैं जिनमें कि हस्बैंड वाइफ से मेंटेनेंस ले सकता है। दो है दोस्तों वे। सबसे पहला आता है सेक्शन 125 सीआरपीसी। इस सेक्शन में कोई भी किसी से मेंटेनेंस ले सकता है। हस्बैंड वाइफ एक दूसरे से ले सकते हैं, पेरेंट्स ले सकते हैं, चिल्ड्रन से, चिल्ड्रन पेरेंट्स से ले सकते हैं, और साथ में फादर इन लॉ या मदर इन लॉ भी आपस में मेंटेनेंस ले सकते हैं, अपनी सास से या फिर बहू से ले सकते हैं सास। तो इस प्रकार से ये सेक्शन सभी के लिए है, इसमें कोई भी किसी से मेंटेनेंस ले सकता है। तो इसमें हस्बैंड अगर चाहे तो सेक्शन 125 सीआरपीसी में केस करके वाइफ से मेंटेनेंस की डिमांड कर सकता है। सेकंड आता है सेक्शन 24 HMA Hindu marriage act. इस सेक्शन में भी हस्बैंड अपनी वाइफ से मेंटेनेंस की डिमांड कर सकता है। इसमें चाहे उसने सेक्शन 9 का केस अपनी वाइफ पर किया हो या फिर डिवोर्स का किया हो, या वाइफ ने उसके ऊपर सेक्शन 9 कंज्यूमर राइट का केस किया हो या फिर डिवोर्स का केस किया हो, दोनों ही सिचुएशन में वो अपनी वाइफ से मेंटेनेंस का क्लेम कर सकता है कि मुझे मेंटेनेंस दिया जाए क्योंकि मैं कमाने में असमर्थ हूँ। ये जजमेंट है, ये सेक्शन 24 हिंदू मैरिज एक्ट के ऊपर डिपेंड है कि इसमें हस्बैंड ने कहा था कि मेरी वाइफ मुझे मेंटेनेंस दे और मैं कमाने में असमर्थ हूँ। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आप मुझसे किसी प्रकार की कोई भी लीगल एडवाइस लेना चाहते हैं तो नीचे दिए मेरे नंबर 9278134222 पर कॉल करके ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आप मुझसे मीटिंग करना चाहते हैं तो दिल्ली dwarka court में या supreme court में मेरे चैम्बर में आके मुझसे मीटिंग भी कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।